जैगो माता जैगो पाल भक्त बचल प्रबु दीन द्याल गामाता की कृपा से बहुत ही नेक कारी है चंदर प्रकास जी सैनी मिटावा सुरत नागरी प्रिशव सचीवी के द्वारा यहरेचारे की गाड़ी पींजरा पोलगव साला में बेजी गई है हराचारे की निराई का काम सुरू कर दिया गया है उसके बाद में गामाता को यहां लाया जाएगा गामाता बोजन करके पीपड़ों के छाओं के नीचे बिश्राम करेगी यह नेक कारिये हमारी चंदरपकाजी रतन का आगमन होए थे उस दिन उनके द्वाराई शुरू करवाया गया उस दिन उनको आदेश भी हुआ कि यह गाड़ी मेरी तरफ से भी डलवाई जाए तो आज पूर्णी मा के दिन उनके गाड़ी मंगवाई गई है यह नेक कारिये सचिमोदे द्वारा करवाया जाता रहता है उनका मन रहता है गोमाता की करपा से एकाम बहुत ही नेक कारिये है यहराचारा खाकर के गामाता पिपलों की छाम के नीचे भी श्राम करेगी तो बहुत ही अच्छा लगता है यह राचारा प्रति दिन गव साला में गाड़ी मंगाई जाती है जो गो भगत द्वारा देश किया जाता है उनके द्वारा मंगवादी जाती है वो माता को प्रति दिन हराचारा दिया जाता है कि सची उम्मोदे का ये कारिये ने कारिये में बहुत मन लगा रहता है अंदर पुटाश जी गदिनों रतन गड़ाई तो उनको कि वह ऐसे द्यान देते ही रहते थे कि नगर में और अच्छा कारिये कैसे हो क्या हो उसके बाद में गो माता को ये खाने के लिए दिया जाएगा इसने कारिये के लिए नागरी प्रिशत सूरत को बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत साथ वाद यहू जैगो माता जैगो पाल तो नमस्कार आप देख रहे हो आपी का चैनल यूटूब रतंगर धार्मिकर आज हम फिर यहाँ चंदर प्रकाजी के दुवारा यहाँ गवसाला में बेट की गई है आप देखेंगे सकते हो कि सामने अब जो गव माता है वो आनिप्रार्म हो चुकिया आप इदर भी देख सकते हो कि जितने भी ठान है यहाँ पर लगबग भी चवदा ठानों नो बताए है लगब यह मिठा है यह चारा उन्होंने का था कि बाई साब यह बिल्कूल एकदम देशी गी है और इसके खाने से गायों को बड़ा ही लाब भी मिलता है और गाएं बड़ी परसन भी होती बिल्कु हराचारा है और आप यह भी देख सकते हो कि आज पूर्णिमा का दिन है आज बिल्कुल विसेश दिन ह आज हरे चारी की गाड़ी दिलवाई है उनको बहुत लाब होगा धन्यवाद अब जैसे ही गाएं यह पहुंचेगी वह द्रिश्यम आपको दिखाऊंगा तो देख तेरी आप हमारा यूटूब चैनल रतनकर धार्मिक और आपसे निवीदन फिर से करना चाहूंगा कि जाइएं के दरसन कर राता हूं जो गाएं बहुत सारी गाएं इन ठान के उपर आकर बोजन ग्रहन करें द्खाएंगे भी आपको दिखाएंगे भी आपको देख सकते हों कि बच्चा भागते वागए और यह जो गाएं हैं उन गायों को यहां खोलने के लिए बाड़े को गयर आप देखी विसकते होगे यह देखो उन्होंने बच्चे ने यह बड़ा खोल दिया रही है गाएं का आना प्रारम हो चुका आप देखे आप यह देखे यह सभी गव माता है आज पुल्मीमा का दिन है यह सभी गव माता यहां आकर यह हरे चारे को ग्रहन करेगे भी आ आप देखे आप यह देखे कितने पर्शन मंद से हरे चारे को खाने के लिए यह दोड़ती विया आई यह गव माता आप देख सकते हो देखे आप आज का दिन विशेज दिन है पुल्मीमा का दिन है आज के दिन दान करने से बहुत ही लाब मिलता है ऐसा है बबु आपने आपके जाएं आ यहां और यह वि राज मान हो देख सकते हो कि कितनी फिर क्यूस्अ कि अपनी पर्शन और से अपने यह चारे को खाना प्रारम कर देगी आप देख सकते हैं यह देखिए एक दो तीन चार पांच चाह साथ आर नो दस ग्यारा बारा तेरा चवदा यह पूर यहां चवदा ठान है और भी गाएं आ रहे हैं और गाएं के दर्फित करता हूं देखो दूसरा बाड़ा अ देखो वो और भी गाएं इधर दोड़ती भी आ रही है छोट छोटे बाच्छे भी हैं उनके भी मापको दर्फित करोंगा आज पुरुनीमा का विशेश दिन है आप देख सकते हैं जैसे ही वो गाएं बाच्छे नजदीक पूंचे कि मापको दर्फित करोंगा यह देखो चोटे चोटे बाच्छे और सांड यानि गुदा और यह भी सब इदर आरे हैं देख सकते हैं तो आप सामने देख सकते हो कि इसी गाड़ी के अंदर हरे चारी को लाए गया था आज का मैं वीडियो में यहीं स्वापताइब करता हूं और इस परकार के दार्मिक कारिकर्म और इस गौसाले समंदित कारिकर्म देखने के लिए नित्ते आप हमारे चैनल को सुब जुरू देखिया प्रोजयना हम श्री रतन गड़ पिंजरा पॉल गोवसाला समीती चुरोड से भोले हैं आप देख सकते हो कि अभी गाड़ी यहां जो चारा इसमें बहुत सारा चारा है तो यहां नंदी है यानि गोदे यानि की सांड जिनको बोलते हैं उन सांड को नीरनी के लिए यहां अभी यह गाड़ी आई तो आप देख सकते हो कि सांड गोदे जो जितने भी बोलने सुरू करती है उन्होंने उनको पता है भी हमारे लिए बोजन की विवस्ता हो चुकी आप देख सकते हो भी आप देखे आप जाता है रस्चिया ओंजारा देली मंपूर बड़ी सहलाई रे तो देली मंपूर बड़ी सहलाई रे ओ मोरे चडी लेहराईरे काटू वाला मोरे चडी लेहराईर बनिले वाला मोरे चडी लेहराईरे